ओम श्री साइनाथाय नमहा श्री साइसर चरित्र अध्याय पच्चिस दामु अन्ना कासार एहमद नगर की रुई और अनाच की सौदे आम्र लीला प्रातना प्राकतन जो अकारणी सभी पर दया करते हैं और समस्प्राणियों के जीवन वा आश्रे दाता हैं जो पर ब्रह्म के पूर्ण अफ्तार हैं ऐसे अहितुक दिया सिंदू और महान योगी राज के चड़नों में सास्टांग नमन कर अभम ये अध्याय आरम करते हैं श्री साइन की जैहो वेसंत चुडामनी समस्प्राणियों के उद्गम स्थान और हमारे आत्मरान तता भक्तों के आश्रे आता हैं हम उन साइनात की चरन वंदना करते हैं जिनोंने अपने जीवन का अंतिम धे प्राप्त कर लिया है श्री साइन बाबा और निरवल्चनिये प्रेम स्वरूप हैं हमें तो किवल उनके चरन कमलों में डिन भक्ती ही रखनी चाहिए जब भक्त का विश्वास डिन और भक्ती परिपक हो जाती है तो उसका मनुरत भी शिगर ही सफल हो जाता है जब हिमाटपंद को साइन साइन चरितर और साइन लिलाओं को रचने की तीवर उतकंटा हुई तो बाबा ने तुरन थीवे पूर्ण कर दी जब उन्हें स्मृति पत्र इत्यादी रखने की आग्य हो सका फल्सरूप यह करंद शिरी साइन सर्चरितर आप लोगों को उपलब्ध हो सका जो एक निर्मल स्त्रोत या चंदरकांत मणी की स्रदिश है जिसमें से सदेव साइन लिला रूपी अम्रित जरा करता है ताकि पाठा गंजी भर कर उसका पान कर सके जब भक्त पूर्ण अंत्यकरन से शिरी साइन बाबा की भक्ती करने लगता है तो बाबा उसके समस कस्टोर दुर्भागयों को दूर कर स्वेम उसकी रक्षा करने लगते हैं एहमद नगर के शिरी दामुदर सावल राम रासने कासार की निमले की कथा उप्यु कथन की पुष्टी करती है जरीदार बढ़िया ध्वज इस अफसर पर भीट करते और वहां एकत्रित गरीब भिख्ष्टों को भोजन आदी कराया करते थे दामुदर के सौधे रूई का सौधा दामुदर को बंबई से उनके मित्र ने लिखा कि वे हैं उनके साथ साजेदारी में रूई का सौधा कर पर ही सारा भार छोड़ने वाला था धलाल ने लिखा कि धंदा अती उत्तम है और हानी की कोई अशंका नहीं ऐसे स्वर्णी मफसर को हाथ में ना को हाथ से नाख होना चाहिए दामुदर के मन में नाना परकार के संकल्प विकल्प उठ रहे थे परंतु स्वैम कोई निर्न मज़ित में जाकर उन्होंने बाबा के समक्ष रख दिया शामा ने बाबा से यह पत्र के संबंद में पूछ ताश की उत्तर में शामा ने कहा कि एहमद नगर के दामू अना कासार आप से कुछ आग्या प्राप्त करने की प्रात्ना कर रहे हैं बाबा ने पूछा की वहें इस पत्र में क्या लिख रहा है और उसने क्या योजना बनाई है मुझे तो ऐसा प्रतीत होता है कि वह अकाश कुछ चूना चाहता है उसे जो कुछ भी भगवत कृपा से प्राप्त है वहें उससे संतुष्ट नहीं अच्छा पत्र पढ़कर सुनाओ शामा ने कहा जो कुछ आपने अभी कहा वही तो पत्र में भी लिखा हुआ है हे देवा आप यहां शांत और स्थिर बैटकर भी भक्तों को उद्विगिन कर देते हैं और जब वे अशांत हो जाते हैं तो आप उन्हें आकरशित कर किसी को पत्रों द्वारा यहां खीच लेते हैं जब आपको पत्र का आश्रे विदित ही है तो फिर मुझे पत्र पढ़ने को विवश्ट क्यों कर रहे हैं बाबा कहने लगे की शामा तुम तो पत्र पढ़ो मैं तो ऐसे ही अनाफशनाब बगता हूँ मुझ पर कौन विश्वास करता है तब शामा ने पत्र पढ़ा और बाबा उसे दिहान पुर्वक सुनकर चिंते तो कहने लगे मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि सेट पागल हो गया है उसे लिख दो कि उसके घर किसी वस्तु का आभाव नहीं है इसलिए उसे आधी रोटी में ही संतोशकर लाखों के चक्कर से दूर रहना चाहिए शामा ने उतर लिख कर भीज दिया जिसकी परतिक्षा उत्सुकता पुर्वक दामो अन्ना कर रहे थे पत्र पढ़ते ही लाखों रुपे की लाव होने की उनकी आशा पर पानी फिर गया उन्हें उस समय ऐसा विचार आया कि बाबा से परामर्श कर उन्होंने भूल की है परन्तु शामा ने पत्र में संकेत कर दिया था कि देखने और सुनने में फरक हुआ करता है इसलिए स्रेशकर तो यही होगा कि स्वेम शेड़ी आकर बाबा की आग्या प्राप्त करें बाबा से स्वेम अनुमती लेना उचित समझ कर वे शेड़ी आए बाबा के दर्शन कर उन्होंने चरन सेवा की परन्तु बाबा के सम्मुक सौधे बाली बात करने का साहर स्वे ना कर सके उन्होंने संकल्प किया कि यदि उन्होंने कृपा कर दी तो इस सौधे में कुछ लावांज उन्हें भी अर्पन कर दूँगा यदि पिया विचार दामु अन्हा बड़ी कुपृति से अपने मन में ही कर रहे थे तो भी तरिकाल दर्शी बाबा से क्या चिपा रह सकता था बालक तो मिष्ठान मांगता है परन्तु उसकी माउस को करवी औशुदी देती है क्योंकि मिठाई स्वास्ते के लिए हानी कारक होती है और इस कारण में बालक की कल्यानार्त उसे समझा भुजा कर कडवी औशुदी पिला देती है बाबा एक दयालु मां के समान थे वे अपने भक्तों का वर्तमान और भविश्य जानते थे इसलिए उन्होंने दामो अन्ना के मन की बाद जानकर कहा कि बाबा ने इस विचार को भी समझ कर उनसे कहा कि तुन रूपे का पांच सेर खरीक दोगे और साथ सेर बेचोगे इसलिए उन्होंने इस धंदे का भी विचार त्याग ना पड़ा कुछ समय तक तो अनाजों का भाव बढ़ता गया और ऐसा प्रतीत होने लगा कि संभव है कि बाबा की भविश्यवानी सत्य निकले परंतु दो एक मास के पश्चाथ सब स्थानों में पर्याप्त व्रिष्टी हुई जिसके फलसरू भाव अचानक ही गिर गए और जिन लोगों ने अनाज संग रह कर लिया था उन्हें एतिस ठानी उठानी पड़ी पर दामू अन्ना इस विपत्ते से बच गए यह कहना वियर्थ ना होगा कि रुई का सौधा जो कि उस दलाल ने अन्ने विपारे की साजेधारी में किया था उसमें उसे अधिक खानी हुई बाबा ने उन्हें बड़ी विपत्तियों से बचा लिया है यह देखकर दामू अन्ना का साईचड़ों में विश्वास डिन हो गया और वे जीवन परियंद बाबा के सच्चे भक्त बने रहे आमर लीला एक बार गोवा के एक मा मामलतदार जिनका नाम राले था लगबक तीन सो आमो का पारसल शामा के नाम शेड़ी भेजा पारसल खोलने पर सभी आम अच्छे निकले भक्तों ने इनके वितरन का कारेश शामा को सौपा उनमें से बाबा ने चार आम दामो अन्ना के लिए प्रिथक निकाल कर रख लिए दामो अन्ना की तीन स्रियां थी परन्तु अपने दिवे वक्तवे में उन्होंने बतलाया कि उनकी केवल दो ही स्रियां थी वे संतान हीन थे इस कारण उन्होंने अनिक जोतिशियों से इसका समधान कराया और स्वेम भी जोतिश शास्तर का थोड़ा सा अध्यन कर ग्याद कर लिया कि जनम कुडली में एक पाप ग्रह के स्थित होने के कारण इस जीवन में उन्हें संतान का मुख देखने का कोई योग नहीं है दामु अन्ना के हिर्दे पर वज्रा घात हुआ परंतु मालसा पती ने उन्हें समझाया कि इस मृत्यू का शब्द अहंकार के विनार से है और बाबा के चर्णों की कृपा से वह आशिरवाद स्वरूप है तब वे आम खाने को त्यार हो गए इस पर बाबा ने कहा कि वे तुम ना खाओ उन्हें अपने चोटी इस्टरी को खाने दो उन आमों के प्रभाव से उसे चार पुत्र और चार पुत्रियां उत्पन होंगी यह आग्या शिरोधारेकर उन्होंने वे आम ले जाकर अपनी छोटी इस्तरी को दे दिये धन्य है श्री साइं बाबा की लीला जिनोंने भागे विधान पलटकर उन्हें संतान सुप दिया बाबा की स्वेच्छा से दिये वचन सत्ते हुए जोतिश्यों के नहीं बाबा की जीवन काल में उनके शब्दों ने लोगों में अधिक विश्वास और महिमा स्थापित की परन्तु महान अश्चारे है कि उनके समाधिस्थ होने की उपरान भी उनका प्रभाव पूर्वत ही है बाबा ने कहा कि मुझ पर पूर्ण विश्वास रखो यदि भी मैं देत्याग भी कर दूँगा परन्तु फिर भी मेरी अस्थियां आश्चा और विश्वास का संचार करती रहेंगी केवल मैं ही नहीं मेरी समाधिवी वारतलाप करेगी चलेगी फिरेगी और उन्हें आश्चा का संदेश पहुचाती रहेगी जो अनन्य भाव से मेरे शर्णागत होंगे निराश ना होना मैं तुम से विदा हो जाओंगा तुम सदैव मेरी अस्थियों को भक्तों के कल्यानार्थी चिंतित पाओगे यदि मेरा निरंतन स्मरन और मुझ पर जिन रिश्वास रखोगे तो तुमें अधिक लाप होगा प्रातना एक प्रातना कर हिमाटबंत ये अध्याय समाप्त करते हैं हे साइन सद्गुरू हमारी आपसे प्रातना है कि आपके अभे चरणों की हमें कभी वी स्मृति ना हो आपके श्री चरण कभी भी हमारी दिश्टी से ओजल ना हो हम इस जनम रित्यों के चक्र से संसार में अधिक दुखी है अब दिया कर इस चक्र से हमारा शिग्र उद्धार करो हमारी इंद्रियां जो विशेपदार्तों की और अकर्शित हो रही है उनकी भाय प्रवती से रक्षा कर उन्हें अंतर मुखी बना कर हमें आत्मदर्शन की योग्य बना दो जब तक हमारा इंद्रियों का बहीर मुखी प्रवती और चंचल मन पर अंकुष नहीं है तब तक आत्म साख्षात कार की हमें कोई आशा नहीं है हमारे पुत्र और मित्र कोई भी अंत में हमारे काम ना आएंगे हे साइं हमारे तो एक मातर तुमी हो जो हमें मुख्ष और आनन्द प्रदान करोगे हे प्रभु हमारी तर्क वितर्क तता अन्ने कूप रवित्यों को नस्ट कर दो हमारी जीवा सदैव तुमारे नाम स्मरण का स्वाथ लेती रहे हे साइं हमारे अच्छे बुरे सब प्रकार के विचारों को नस्ट कर दो प्रभु कुछ ऐसा कर दो जिससे हमें अपने शरीर और ग्रह में आ सकती ना रहे हमारा आंकार सरवता निर्मूल हो जाए और हमें एक मातर तुमारे ही नाम की स्मृति बनी रहे हमारे मन की अशांती को दूर कर उसे स्थिर और शांत करो हे साइं यदि तुम हमारे हाथ में ले लोगे तो अग्यान रूपी रात्री का आवरन शिक्र दूर हो जाएगा और हम तुमारे ग्यान प्रकाश में सुख पूर्वक विच्रन करने लगेंगे यह जो तुमारा लीला आमरित पान करने का सुभागया हमें प्राप्त हुआ तथा जिसने हमें अखंड निद्रा से जागरित किया है यह तुमारे ही किरपा और हमारे कजन्मों के शुब कर्मों का फल है विशेज इस संबंद में श्री दामो अन्ना के उप्रोप कथन को उद्धित किया जाता है जो ध्यान देने योग्य है एक समय जब मैं अन्य लोगों सहीद बाबा के श्री चर्णों के समीब बैठा था तो मेरे मन में दो प्रशन उठे उन्होंने उसका उत्तर इस प्रकार दिया एक जो जन समयदाय श्री साइं के दर्शना शिर्णी आता है क्या उन सभी को लाब पहुँचता है इसका उत्तर उन्होंने दिया की बौर लगे आम व्रिक्ष को देखो यदि सभी बौर फल बन जाएंगे तो आमों की गन्ना भी ना हो सकेगी परन्तु क्या ऐसा होता है बहुत से बौर जर कर गिर जाते हैं कुछ फले और बड़े भी तो आंदी के जगोरों से गिर कर नस्ट हो जाते हैं और उनमें से कुछ ही शेश रह जाते हैं दूसरा प्रशन मेरे स्वैम के विशे में था यदि बाबा ने निर्वान ले लिया तो मैं बिल्कुल ही नराश्रित हो जाऊंगा तब मेरा क्या होगा इसका बाबा ने उत्तर दिया कि जब और जहां भी तुम मेरा स्मरण करोगे मैं तुमारे साथ ही रहूँगा इन वश्णों को उन्होंने सन 1918 के पूर्व भी निभाया और सन 1918 के पश्चाद आज भी निभा रहे है वे अभी भी मेरे साथ रहकर मेरा पत्परदर्शन कर रहे है यह घटना लगबक सन 1910 या 11 की है उसी समय मेरा भाई मुझसे प्रिथक हुआ और मेरी बहन के मृत्यू हो गई मेरे घर में चोरी हुई और पुलिस जाच अदिकार पड़ताल कर रही थी इन्ही सब घटनाओं ने मुझे पागल सा बना दिया मेरी बहन का स्वरगवास होने की कारण मेरे दुख का पारवार ना रहा और जब मैं बाबा की शरन गया तो उन्होंने अपने मधुरूप देशों से मुझे सांतना देकर अप्पा कुल करनी के घर पूरन पोली खिलाई तथा मेरे मस्तक पर चंदन लगाया जब मेरे घर चोरी हुई और मेरे लिए एक तीस परशे मित्र ने मेरी इस्त्री के गहनों का संदूग जिसमें मंगा सुत्र और नत आदी थे चुरा लिए तब मैंने बाबा के चित्र के समक शुरुदन किया और उसके दूसरे ही दिन वहवेक्तिस्वेम गहनों का संदूग मुझे लोटा कर श्रम प्रात्ना करने लगा श्री सद्गुरू साइन आथरपन मस्तू शुभम भवतू ओम साइन राम